Hello everyone, good morning. This is Neha Nishad and welcome to engineer study circle. एक बार फिर से मैं स्वागत करती हूँ बच्चों आपके ही यूट्यूब चैनल में, जहाँ पे हम लोग प्रिपरेशन कर रहे थे अपनी UPSSSC junior engineer की। जैसा कि आपको पता है exam date आपकी क्या है, 30 जनवरी है, ठीक है। हम लोगों का टारगेट है, क्या का टारगेट है हम लोगों का, कि हम लोग अपना फिफ्टींथ जनवरी तक, कब तक की फिफ्टीन जनवरी तक इंग्लिश का पूरा कोर्स कंप्लीट कर देंगे। आफ्टर 15 हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ प्रिपरेशन ही करेंगे। इन केस अगर 15 तक नहीं होता है आपका, तो भी आपका 16 से आपका जो भी प्रैक्टिस सेट्स होंगे वो स्टार्ट कर दिए जाएंगे। वैसे कोशिश ये रहेगी कि 15 तक आपका Syllabus जिस तरीके का कोर्स है वो पूरा कंप्लीट कर दिया जाए। I hope आप लोगों को स्ट्रैटर्जी और टाइम टेबल मिल गया होगा कि किस तरीके से हम लोग कौन से दिन कौन सा पेपर और किस टाइम क्या करेंगे, उस डेट के हिसाब से आप लोगों को सारा टाइम टेबल मिला है। तो हम लोग वैसे ही अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाते हुए चलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो और इसमें पढ़ते हैं आज क्या जानेंगे। तो अगर आपको पाना है सभी क्वेश्चन का हल तो सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से ENGINEER'S STUDY CIRCLE। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और हाँ, एक और बात, अगर आपने हमारा Telegram Channel नहीं ज्वाइन किया है तो प्लीज़ उसको भी जाके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी पीडीएफ होंगी आपको सारा टेलीग्राम पे ही मिलेंगी। तो स्टार्ट करने से पहले आज का देख लेते हैं, थोड़ा मोटिवेशनल थॉट्स के बारे में जान लेते हैं कि क्या है मोटिवेशनल आप लोगों को जो मोटिवेट करता है। परिंदे रुक मत, तुझ में जान बाकी है, मंजिल दूर है बहुत, उड़ान बाकी है, आज या कल मुट्ठी में होगी दुनिया, लक्ष्य पर अगर तेरा ध्यान बाकी है। तो लक्ष्य पे ध्यान बाकी है मतलब आप जिस तरीके से आप देखोगे ईगल होता है, बाज होता है, वो क्या करता है, वो बहुत ही ऊंची उड़ान उड़ता है, ठीक है। ऊंची उड़ान उड़ने से पहले वो क्या करता है, फ्लोर पे बहुत प्रेशर लगाता है। जब प्रेशर लगाता है नीचे से तो वो उसकी उड़ान ही उतनी क्या होती है, ऊंची होती है। तो उसी बच्चों उसी तरीके से आप याद रखो कि आप लोग जितने मन से प्रिपरेशन करोगे और जितने दिल से करोगे उतने ही आपको अच्छी तरीके से वो टॉपिक क्लियर होगा और एग्ज़ाम में आप बिना गलती किए हुए उस क्वेश्चन को, उस टॉपिक को अच्छे से कर पाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का synonyms रहेगा। और एक चीज़ और, इस बार फर्स्ट वीडियो में तो हमने सिर्फ synonyms पढ़े थे, अब हम क्या करेंगे, आपका synonyms और antonyms दोनों एक साथ ही पढ़ लेंगे। क्यों? क्योंकि आपका synonyms मीन्स होता है सेम वर्ड्स और antonyms मीन्स होता है आपका जस्ट ऑपोजिट, ठीक है। तो it means क्या होगा, अगर सेम है तो synonyms है, ठीक है, अगर क्या है आपका सेम है तो क्या होगा, synonyms होगा, ठीक है, और एंटोनियम। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है हम लोगों का ऑनस्लट। ऑनस्लट मीन्स होता है हमला या आक्रमण कर देना, मीन्स टू अटैक। इसका हिंदी मीनिंग क्या हो गया आपका, अटैक हो गया या आक्रमण हो गया या हमला करना हो गया।
इंग्लिश मीनिंग देखेंगे तो इंग्लिश मीनिंग मीन्स होता है आपका आ वॉलेंट अटैक, मतलब बहुत जोश से या फिर फोर्सफुली इस तरीके से अटैक करना। और synonyms देखेंगे तो synonyms बन जाएगा आपका अग्रेशन, असॉल्ट, रेड, ऑफेंसिव। और एंटोनियम की बात करेंगे, एंटोनियम मीन्स क्या होगा? आक्रमण, यानी कि उसको आक्रमण का जस्ट उल्टा क्या हो सकता है? डिफेंस और रिट्रीट और सिक्योरिटी। ये आपका क्या हो सकता है? जो आक्रमण का उल्टा होगा, मीन्स ऑपोजिट वर्ड होगा। नेक्स्ट मूव करते हैं ऑन ट्वेंटी, आपका है डिटरेंस। डिटरेंस मीन्स होता है हमारा निवारण या अवरोध भी होता है। तो ये हम अलग-अलग सेंटेंस में अलग-अलग तरीके से यूज़ करते हैं। मीनिंग देखते हैं, इसका इंग्लिश मीनिंग क्या होगा? The action of discouraging an action और event through insulting doubt, sorry instilling doubt और फियर ऑफ द कॉन्सिक्वेंसेस। मतलब किसी चीज़ को आ, क्या करना, डिस्करेज करना किसी पर्सन को। जैसे हम लोग क्या करते हैं, अपने आप को या दूसरों को हम लोग मोटिवेट करते हैं, ठीक है। वैसे ही क्या होता है, मोटिवेट का जस्ट ऑपोजिट हो जाएगा आपका डिस्करेज, मतलब किसी को नीचा दिखाना या फिर उसको डिस्करेज करना कि हाँ तुम ये नहीं कर सकते हो, कभी नहीं कर पाओगे, दिस टाइप ऑफ। इसका synonyms देखते हैं। synonyms क्या है आपका? डिस्करेज होगा, फोर्स होगा और प्रोहिबिटिंग होगा। एंटोनियम की बात करेंगे तो इसका जस्ट अपोजिट परमिशन होगा, अलाउंस होगा, अप्रूवल होगा, सपोर्ट होगा, ठीक है। मीन्स एक जगह हम किसी को मोटिवेट कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, और दूसरी जगह हम क्या कर रहे हैं, डिस्करेज कर रहे हैं। मूव करते हैं हम लोग ट्वेंटी वन की तरफ। हमारा ट्वेंटी वन है फियास्को। फियास्को मीन्स होता है असफलता, मतलब नाकामयाबी। मीनिंग क्या है? इंग्लिश मीनिंग है कंप्लीट फेलियर, पूरी तरीके से फेल हो जाना, नाकाम होना। synonyms कैसा हो, क्या होगा आपका कंप्लीट फेल, आपका फियास्को का ब्रेकडाउन होगा, डिजास्टर होगा और डिबेकल होगा। antonyms क्या होगा? अचीवमेंट, मिरेकल और सक्सेस। ये आपके क्या हो जाएंगे, आपके ऑपोजिट हो जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा एस्टोनिश। एस्टोनिश मीन्स होता है आश्चर्यचकित, मीन्स किसी को अचंभित कर देना, चकित में डाल देना। इसका हिंदी, हिंदी मीडियम है, और सॉरी हिंदी मीनिंग है। इंग्लिश मीडियम क्या हो जाएगा? Causing a feeling of great surprise of wonder, मतलब किसी आ, ऐसी कोई सरप्राइज की जो सडन फीलिंग होती है हमारी, या हमने कुछ अजीब सा देख लिया होता है जो हम कभी एक्सपेक्ट नहीं करते या हम बहुत टाइम से नहीं एक्सपेक्ट कर रहे हैं, उस तरीका का, तो हम लोग क्या हो जाते हैं, एस्टोनिश हो जाते हैं। तो आपका ये क्या है, synonyms होगा अमेजिंग, स्टनिंग, शॉकिंग और स्पेक्टिकुलर। नेक्स्ट है एंटोनियम। एंटोनियम में क्या होगा आपका? आंसर, प्राइसिंग, और ट्रैंक्विली, कामली। ये आपका क्या हो जाएगा? एस्टोनिश का जस्ट ऑपोजिट। मीन्स कभी आप क्या हुए, आप एस्टोनिश ही नहीं हुए, बहुत शांत है, आपको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, हाँ चलो ठीक है, आपके लिए नॉर्मल हो गया। नेक्स्ट देखते हैं आपका है प्लूमेट। प्लूमेट मीन्स होता है आकस्मिक रूप से घटना, घटने वाली घटना, मतलब जो, अ, कभी आपने एक्सपेक्ट नहीं किया हो, इस तरीके से कोई वर्क हो जाए या कुछ, तो उस चीज़ को क्या कहेंगे? आकस्मिक रूप से घटना। जैसे क्या होगा, to fall suddenly from a very high place, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि किसी को आप छत पे ले जाके वहाँ से क्या करो, उसको धक्का दे दो, यहाँ पे वो मीनिंग नहीं है। मीन्स ये है कि आप किसी ऊंचाई पे, किसी पोस्ट पे जाके और वहाँ से सडन आपका क्या हो जाए, ब्रेकडाउन हो जाए, या फिर मीन्स क्या हो जाए, आप वहाँ से नीचे आ जाओ। जैसे आपने एग्जाम की प्रिपरेशन की है, आपने प्री निकाला है, मेंस निकाला, सब कुछ निकाला, पर इंटरव्यू बाय लक आपका, बाय चांस आपका इंटरव्यू नहीं होता है, तो वहाँ से जब आप नीचे आते हो तो वो आपका क्या कहलाएगा, प्लूमेट कहलाएगा। और इस तरीके से क्या होगा, आपकी एक चढ़ाई, मतलब एक आपका रेस हो सकता है कि हाँ आप ऐसे ऐसे चढ़ के जा रहे हो, फिर वहाँ से गिर रहे हो, उस ये होगा मीनिंग आपका, to fall suddenly from a very high place. इसका मतलब ये नहीं कि ऊपर से नीचे गिर जाओ तो आप लिमिट हो जाओगे। synonyms होगा डिक्लाइन, क्रैश, कोलैप्स और सिंक। antonyms क्या होगा, arise, rise, soar, ascent, increase. Next है हमारा ट्वेंटी थर्ड मीन्स है स्नैच्ड। स्नैच्ड मीन्स होता है आपका छीन लेना या छीन लिया। क्या होता है हमारा, छीन लेना। स्नैच्ड मीन्स क्या होगा, छीन लेना। कोई भी चीज़ हमने स्नैच कर ली, अगर कोई नहीं मिल रहा है तो उसको ग्रैब कर लो, स्नैक कर लो, ठीक है। मीनिंग क्या होता है, to take a portion और place of, of other one by you using force, मतलब किसी से आप कोई भी चीज़, अ, उसको खींच रहे हो, फोर्सफुली ले रहे हो, वो है आपका। synonyms क्या हो जाएगा, कैप्चर हो जाएगा, कैच हो जाएगा या सीज हो जाएगा। antonyms क्या हो जाएगा, लॉस, मिस, स्लिप और रिलीज। नेक्स्ट है सरमाउंट मीन्स क्या होता है, विजय पाना। मीन्स जब आप बहुत अच्छे से हार्ड वर्क करोगे तो आप अपने एग्जाम में विजय पालोगे, आपका रिजल्ट अच्छा आएगा, तो ये आपका क्या हो गया, सरमाउंट। इंग्लिश मीनिंग होता है to deal with a problem और अ डिफिकल्ट सिचुएशन सक्सेसफुली। किसी भी प्रॉब्लम में या किसी भी ऐसे सिचुएशन में आप उसको बहुत ही सक्सेसफुली क्या करो, उससे डील कर लो, उस प्रॉब्लम से उससे निकल आओ। synonyms होगा आपका कॉन्क्यूर, डिफीट और ओवरकम। antonyms की बात करेंगे तो लूज, बी केयरलेस और डिफीटेड।
नेक्स्ट है हमारा थर्टी ट्वेंटी सिक्स है ब्रीच्ड। ब्रीच्ड मीन्स होता है उल्लंघन करना। उल्लंघन मीन्स होता है किसी चीज़ को ना करना या मना करने के बावजूद भी बार बार करना, तो उल्लंघन करना होगा आपका, ठीक है। ना करना एक अलग मीनिंग होता है और मना करने के बाद भी सेम चीज़ रिपीट करना तो आपका क्या हो जाएगा, ब्रीच्ड हो जाएगा। मीनिंग होगा इंग्लिश में आपका वायलेशन ऑफ लॉ और ऑब्लिगेशन, और synonyms आ जाएगा आपका कॉन्ट्रावेंशन, ट्रेसपास, कॉन्ट्राविन, और antonyms होगा आपका कॉम्प्लाई, फॉलो और ओबे। नेक्स्ट है हमारा विजार्ड। विजार्ड मीन्स होता है जादूगर। अब वो जादूगर मैजिशियन, मतलब मैजिशियन भी एक जादूगर हो जाएगा, क्यों? क्योंकि वो कुछ ऐसी चीज़ें जानता है जो हम लोग नहीं जानते हैं। तो इंग्लिश मीनिंग, इंग्लिश मीनिंग क्या हो जाएगा आपका विजार्ड का, a person who is very good at something. एक ऐसा पर्सन जो किसी एक चीज़ में बहुत अच्छा हो, उसे उस चीज़ के बारे में बहुत डीपली नॉलेज हो। synonyms मीन्स होता है मैजिशियन, एन्चेंटर, चार्मर। एंटोनियम क्या होगा आपका, एमेच्योर, इनएक्सपर्ट और नॉन प्रोफेशनल। ये आपका क्या हो जाएगा, synonyms हो जाएगा, ओ सॉरी antonyms हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका लॉरेल। लॉरेल मीन्स आपका, देखो बताते क्या मीनिंग होता है। मीनिंग इंग्लिश में पहले देखो, honourable of fame given for someone achievement, यानी कि एक ऐसा आप लॉरेल मीन्स होगा आप किसी को क्या दे रहे हो, अवार्ड दे रहे हो किसी को, मीन्स उस सीढ़ी तक पहुंचाने के बाद उपलक्ष्य में उसको दिया जाने उसके अचीवमेंट, तो वो आपका क्या हो जाएगा, लॉरेल। सेरोनियम जैसे अवार्ड दिया, फेम मिला उसको और रिवॉर्ड। antonyms क्या हो जाएगा, क्रिटिसिज्म करा, ब्लेम किया, डिसअप्रूवल दिया, तो ये सब आपका क्या हो गया, अपोजिट है। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन, पैरिटी आपका क्या है, पैरिटी। इस मीन्स होता है समानता और समरूपता। इस मीन्स इक्वालिटी, एक मीनिंग है द, द क्वालिटी और स्टेट ऑफ बीइंग इक्वल और इक्विवेलेंट, मतलब एक ऐसी क्वालिटी है, एक ऐसा स्टेट जहाँ पे सब क्या हो आपस में बराबर इक्वल हो। तो जैसे यूनिफॉर्मिटी हो गया, एफिनिटी हो गया, क्लोजनेस हो गया, ठीक है। antonyms देखेंगे इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा इम्बैलेंस। यहाँ पे एक बैलेंस भी हो सकता है synonyms में, मतलब सब बराबर है। वेरिएंस मतलब यहाँ पे अलग अलग हो गए। डिसएग्रीमेंट, एग्रीमेंट मीन्स तो सब एक जैसे, मतलब सबका एग्रीमेंट हो गया, बट डिसएग्रीमेंट क्या है, कोई भी उससे सहमत नहीं है। है नेक्स्ट है हमारा थर्टी, एल्यूसिव। क्या है हम लोगों का, एल्यूसिव मीन्स होता है एल्यूसिव भटकना, मतलब भटकने वाला, जो इधर से उधर घूमे उसको क्या बोलेंगे, एल्यूसिव पर्सन। आप बोल सकते हो he is a very elusive person, क्योंकि वो हर समय इधर से उधर भटकता रहता है। मीनिंग इसका इंग्लिश मीनिंग देखेंगे तो क्या है, हार्ड टू अंडरस्टैंड, डिफाइन और रिमेंबर, मतलब जिसको समझने का क्या है, समझ नहीं सकते हैं, बहुत मुश्किल है उसको याद रखना, डिफाइन करना या उसको समझ में। synonyms क्या है, जैसे कोई पजल, भाई पजल बहुत टफ होता है, बेफिंग, ठीक है, और एम्बिगियस, ये हो गया आपका। एनोनियम्स, सॉरी antonyms आपका क्या हो गया, डेफिनाइट हो गया, हॉनेस्ट हो गया और इंटेलिजिबल हो गया। थर्टी वन है हमारा अपटिक। अपटिक मीन्स हो जाता है इजाफा। इजाफा मीन्स जैसे प्रॉफिट समझ सकते हैं, ठीक है। तो मीनिंग क्या है, स्मॉल इंक्रीज और राइज। synonyms हो जाएगा एडिशन और ऑगमेंटेशन, इंक्रीमेंट हो गया। antonyms की बात करेंगे डिक्लाइन, रिडक्शन और अबेटमेंट। नेक्स्ट है हमारा थर्टी टू फेवर। फेवर मीन्स होता है जोश, उत्साह, मतलब अभी सबके अंदर इतना जोश भरा है, इतना ज़्यादा सब फेवर है कि हमको एग्ज़ाम देना है, बहुत देना है, हमें पढ़ना है। तो बेचारे बच्चे कितनी रात तक बैठे रहते हैं, पीडीएफ लेते रहते हैं कि इतना टाइम मैम पीडीएफ दे दीजिए, पीडीएफ सेंड कर दीजिए। तो मतलब उन लोगों में इतना उत्साह, इतना जोश रहता है कि हाँ मुझे अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि मुझे अगर मैं पढ़ूँगा नहीं तो मैं आगे कैसे अपना गोल अचीव कर पाऊँगा। तो बहुत सारे बच्चों में जोश, तो हमेशा अपने अंदर हमेशा जोश आप भरे रखिए। मीनिंग इंग्लिश होता है आपका इंटेंस एंड पैशनेट फीलिंग, मतलब किसी चीज़ को कर, कर गुजर करने की कर गुजरने की इच्छा या क्षमता। synonyms हो जाएगा जील, ठीक है। एडोर हो जाता है, इसकी स्पेलिंग क्या हो जाएगी, A R D O U R, ardour होती है। एंथुसियाज्म एन और का antonyms हो जाएगा आपका डलनेस और इनसिंसियरिटी। नेक्स्ट है हम लोगों का ऑनसेट। ऑनसेट मीन्स होता है शुरुआत, मतलब स्टार्टिंग। इसका मीनिंग क्या है, द बिगनिंग, मतलब जस्ट स्टार्टिंग। synonyms हो जाएगा कमेंसमेंट हो गया, start, begin. Antonyms close, conclusion और एंड, उसका जस्ट अपोजिट। ये तो वेरी इजी था। नेक्स्ट है हम लोगों का कॉम्प्लियंसेस। कॉम्प्लियंसेस मीन्स होता है पालना, पालन, मतलब किसी को क्या करना, रियरिंग या पालन या मतलब प्रोटेक्ट करना, productivity. Meaning the act of process of compiling. Synonyms क्या हो जाएगा, डिफरेंसेस, ऑबिडियंस और डॉसिलिटी। antonyms हो गया डिफिशियंस और इंट्राफेक्टिबिलिटी, डिसोबीडिएंट। नेक्स्ट हो गया हम लोगों का क्रेडेंशियल। क्रेडेंशियल मीन्स होता है प्रत्यक्ष पात्र, यानी कि आप क्वालिफिकेशन समझ सकते हो, ठीक है, कि आप जो या UPSC triple S C, UP triple S C JE junior engineer का जो बच्चों ने फॉर्म भरा तो उनकी क्या प्रत्यक्ष पात्र था, उनका क्या प्रत्यक्ष पात्र था कि वो उनके पास क्या क्वालिफिकेशन थी, तो वो किस कैसे थे, वो क्रेडेंशियल थे इस फॉर्म को फिल करने के लिए, क्रेडेंशियल्स नहीं थे, इसका ये मीनिंग हो गया। तो मीनिंग कैसे, अ क्वालिफिकेशन। synonyms देखेंगे तो क्लियर, कंफर्म, अलाउ, अप्रूव और सेंशन। ये उन बच्चों के लिए था जो इसके लिए क्या थे, कैपेबल थे कि हाँ वो अब फॉर्म फिल कर सकते हैं, उनके पास डिग्री थी। antonyms क्या होगा, ब्लॉक, कंस्टेन और डिसअलाउ।
थर्टी सिक्स है हम लोगों का फॉरबिरेंस। फॉरबिरेंस मीन होता है सहनशीलता, मतलब अंदर अपने अंदर कितनी सहन करने की क्षमता है। मीनिंग क्या हो जाएगा, इंग्लिश मीनिंग होगा the quality of a person who deal with a difficult person और सिचुएशन विदाउट बिकमिंग एंग्री। मतलब एक ऐसा पर्सन या एक ऐसा कोई भी जो क्या करता है किसी भी सिचुएशन में अपने आप को बिना परेशान किए हुए, बिना गुस्सा किए हुए उस सिचुएशन से निकलने की कोशिश करता है और निकलता भी है। synonyms हो गया patience, long suffering, tolerance. Antonyms हो गया एपिटाइल, कीननेस और एडोर। नेक्स्ट है सेट, मीन्स होता है आपका सौंपना। सौंपना मतलब किसी को हैंड ओवर कर देना। कैसे? In English meaning to give control of something और टू अनदर पर्सन, ग्रुप और गवर्नमेंट। समथिंग मतलब किसी को uh, सारा कंट्रोल दे देना, या तो खुद का या किसी सामान का। Synonyms mean surrender, yield और रेलिंक्विश। antonyms हो जाएगा डिसअप्रूव, रिजेक्ट, निक्स और रिफ्यूज। नेक्स्ट है ह्यूमन। ह्यूमन मीन्स होता है दयाशीलता। दयाशीलता मतलब आपकी दयालुता। इंग्लिश मीनिंग क्या हो जाएगा? हार्टेड, मतलब बहुत जो काइंड हार्टेड है, बहुत दिल का बहुत साफ है वैसा। synonyms मीन्स है काइंड, जेनरियस और कंपेशनेट। एंड नाइन है प्रोटिगल। प्रोटिगल मीन्स होता है आपका फिजूल खर्च, अव्ययी और खर्चीला। इंग्लिश मीनिंग है spending money freely and rather wastefully, जो बिना मतलब के पैसे शो ऑफ करता है, खर्च करता रहता है ऐसे ही बिना मतलब का। synonyms हो जाएगा एक्स्ट्रावेगेंट, वेस्टफुल और स्पेंडथ्रिफ्ट आपका स्क्वेंडर। antonyms है सेंसिबल, वाइज और केयरफुल, जो सोच समझ के खर्च करता होगा। आज के लिए ये लास्ट रहेगा हम लोगों का। तो आपका ये क्या है? नोटोरियस। नोटोरियस मीन्स होता है बदनामी और कुख्यात। मीनिंग क्या हो जाएगा? Well known for something bad, मतलब कोई इंसान ऐसा है जिसको चीज़ें तो पता है पर उस कन्वीनियंट से पता है कि उसको पता होना वो बहुत गलत है, मतलब उसको वो बात नहीं पता होनी चाहिए, तो वो आपका क्या हो जाएगा? नोटोरियस हो गया। तो synonyms में क्या हो जाएगा आपका? इनफेमस, डिसऑनरेबल, फ्लैग्रेंट, ब्लेटेंट और डिसग्रेसफुल। antonyms मीन्स क्या हो जाएगा? डिसेंट, ऑनरेबल, गुड, क्रेडिबल और ग्रेसफुल। आई होप आपको ये क्लियरली समझ में आ गया सेशन। अगर आपको बहुत अच्छे से क्लियरली समझ में आया है तो please don't forget like, share and subscribe. अपने फ्रेंड्स से ज़्यादा से ज़्यादा इन अपने फ्रेंड्स को क्या करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए और कमेंट में ज़रूर आप बताइएगा कि आपको ये सेशन कैसा लगा है और इसका नेक्स्ट भी मैं आपको सेंड कर दूंगी। आई होप आपको आपका टाइम टेबल का पीडीएफ मिल गया होगा कि, कि और स्ट्रेटजी मिल स्ट्रेटजी मिल गई होगी कि किस दिन हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे इंग्लिश में, हिंदी में, इन ऑल द सब्जेक्ट जो भी आपका UPSSSCJE exam के लिए इम्पोर्टेंट है। तो अगर आपने हमारा Telegram Channel नहीं सब्सक्राइब वो किया है उसको भी जाके आप जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको पीडीएफ मिल सके। Thanks for watching.